यूपी के अयुद्य जिले में राम जन्भूमी पर चेकिंग पॉइंट पर तैनाज साथ महिला कॉंस्टेबल याला शेनिवार को विगड़ गई इन सबी को शुक्रवार को कुरोना वैक्सिन दी गई थी बेचैनी और चक्कराने जैसे लक्षों के बाद उन्हें शीराम अस करने के लिए सड़कों पर बैठे उदर जम्मू पठान को ठाईवे पर भी किसानों ने गाड़ियों के आवजा ही रोकी तीन केंद्री क्रिशी कानूनों को रद्द कराने की मांग को लेकर दिल्ली यूपी के गाजिवाद बॉर्डर पर चल रहा किसानों का धरना प्रदर अंलम बाकिस सकता है दरसल किसानों के आंद्रनकों लेकर भारती किसान यूनियन के राष्टी प्रवक्ता राकिष्टे कैत ने बड़ा वयान दिया है शनिवार को चक्कजाम से जड़े एक सवाल में राकिष्टे कैत ने कहा कि तीनों केंद्री क्रशी कानूनों को रद्द करने के मांग को लेकर धरना प्रदर्शन आगामी दो अक्टूबर तक चलेगा शुकरवार को प्रदर्शन कारी किसानों के एक ग्रुप ने पंजाब के पटियाला में चल रही बॉबी देउल विकरांत मैसी और सान्या मलोतरा श्टार फिल्म लव हॉस्टल की शूटिंग र दिनजार पाटी के लिए जन समर्थन जुटाने के उदेशिस एक बार फिर बंगाल के दोरे पर हैं शनिवार को उन्होंने मालदा के शैपुर में तीन हज़ार स्यादा किसानों के साथ खिचडी भोज में हिस्सा लिया इस दोरान किसानों को संबोधत करते हुँ नड़ा ने बंगाल की सियम अमता बनर जी पर जम कर निशाना साधा पीम नरेंद्र मोधी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिए शनिवार को गुजरात हाई कोट की हीरक जैनती के मौके पर आज़ित कारक्रम में शामिल हुए प्रदान मंतरी ने इस मौके पर एक इसमारक डाक टिक प्रदान मंतरी के सान निधी को लागू नहीं होने दिया अमेरिकी राष्ट्पती जो बाइडन ने साफ कर दिया है कि पूर्व राष्ट्पती डोनल्ल ट्रम को किसी तरह की खुफिया जानकारी नहीं दी जाएगी दरसल अमेरिका में ये परंपरा रही है कि पूर्व राष्ट्पती को उतनी ही खूफिया सूचना यानि इंटलिजन्स ब्रीफिंग दी जाती है जितनी वरतमार राष्ट्पती को ऐसे में बाइडन का फैसला ट्रम्प की एक और फजीहत माना जा सकता है टाटा ग्रूप के पूर्व चेर्में रतन टाटा को भारत रतन देने की मांग उट रही है इसके लिए सोशल मीडिया पर हैस्टेक भारत रतन फौर रतन टाटा केमपेञ चलाया चारा है हाला कि अब खोड टाटा ने सोचल मीडिया प्रभायन जारी करके ये कैमपेड रोकने का निविदन किया है राजधारी भोपाल में देड़ साल की मासूम खेलते खेलते मा की आखों के सामने ही तीसरी मंजिल की छट से गिर गई गंबीर हालत में मातापिता से अस्वता ले गए जहां इलाज के दौरान मासूम ने तीस घंटे तक मौत से लड़ने के बाद दम तोड़ दिया अदेश में करोना टेस्टिंग आखड़ा बीस करोड के पार हो गया है इनमें से एक करोड आट लाग पंदरा हजार लोग संक्रमित हैं रात की बात यह है कि अब तक एक करोड पांच लाग और नियासी मरीज ठीक हो चुके हैं संक्रमन से एक लाग चाउर हजार से जादा लोगों की मौत हो चुकी है एक लाग पतालीस जार से जादा ऐसे मरीज है जिनका इलाज चल रहा है जमू कश्मीर में हाइ स्पीड इंटरनेट सिवा बाहल कर दी गई है 18 महिनवाद राजज में फोर्ज इंटरनेट सर्विस फिर से शुरू कर दी गई है जमू कश्मीर के पावर एन इंफरमेशन के प्रधान सचेव रोहित कंसल ने इस बात की जानकारी दी है